90% खुशी का सोर्स आपके अंदर होता है। अगर आप ये अपेक्षा करते हैं कि कोई दूसरा व्यक्ति आपके जीवन में आएगा और आपको खुश रखेगा तो आप कभी भी खुश नहीं रह पाएंगे। ऑन द अदर हैंड, अगर आप खुशी के लिए दूसरों पर डिपेंड नहीं रहते हैं, अपनी कंपनी को एंजॉय करेंगे तो खुशी खुद ब खुद आपके पास आएगी। हेलो एवरीवन, बाउंस बैक में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे नौ ऐसे lifelessons के बारे में जिनको लोग अपने जीवन में बहुत देर में सीख पाते हैं। अगर आपने इसको पहले सीख लिया तो आपका जीवन बदल जाएगा, आपके सोचने का तौर तरीका बदल जाएगा, आप मेंटली और इमोशनली बहुत strong हो जाएंगे। इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। Nine lifelessons people learn too late. Number one, everything is temporary. जीवन में कुछ भी परमानेंट नहीं है। जब आप ये समझ जाएंगे तब आप लोगों को अपने जीवन में बने रहने के लिए कभी भी फोर्स नहीं करेंगे। उसे जाने दो जो जाना चाहता है। ज़बरदस्ती रिश्ते नहीं बनाए जाते। और ये समझ आपको mentally strong बना देगी। कोई दूसरा आपको दुखी या खुश नहीं रख सकता। स्वयं आप अपने खुशी और दुख के लिए जिम्मेदार हैं। Number two, life is not fair. आपको ये समझना होगा कि जीवन परफेक्ट नहीं है, आपको इसे परफेक्ट बनाना पड़ता है। यदि हम ये अपेक्षा रखते हैं कि सब कुछ हमको थाली में सजा कर मिल जाएगा तो हम खुद को बेवकूफ़ बना रहे होते हैं। We are living in fool's paradise. तो हमें अपेक्षा छोड़कर काम करना शुरू करना चाहिए। You have to stop expecting and start working. अपने इम्परफेक्ट लाइफ को केवल आप ही परफेक्ट बना सकते हैं, कोई मिरेकल नहीं होने वाला है। Number three, beneath anger there is always a fear. गुस्से के पीछे हमेशा भय छिपा होता है। इसके पहले कि इमोशंस आपको कंट्रोल करना शुरू कर दें, आप अपने इमोशंस को कंट्रोल करिए। स्पेशली आपको अपने गुस्से पर नियंत्रण रखना चाहिए, जो आपके अंदर भय और निगेटिविटी का कारण बन सकता है। यदि आपको अपने गुस्से पर कंट्रोल है तो आप किसी भी चुनौतीपूर्ण स्थिति का बड़ी शांतिपूर्वक समाधान निकाल सकते हैं और आपकी पर्सनालिटी निखर कर सामने आएगी। Number four, the biggest risk is taking no risk, यानी सबसे बड़ा रिस्क रिस्क न लेना है। यदि आप दुनिया के कुछ सक्सेसफुल लोगों की लाइफ को डीपली एनालाइज करें तो एक बात सब में बहुत कॉमन है कि ये लोग एक्शन टेकर हैं।
लॉस होने का डर तो होता है, फिर भी रिस्क लेना पड़ता है। If you are not taking risk, you are at a loss. If you are not taking risk, the world will crush you and move forward. अगर आप रिस्क नहीं लेते हैं तो दुनिया कुचल कर आपको आगे निकल जाएगी। इसलिए जीवन में रिस्क लेना बहुत ज़रूरी है। Number five, life time is not permanent. हमारा जीवन शाश्वत नहीं है। आपको ये बात अपने दिमाग में बैठा लेनी चाहिए कि ये जीवन परमानेंट नहीं है। ये चीज़ आपको बुद्धिमानी पूर्वक फैसले लेने में और आपकी प्रायोरिटी डिसाइड करने में मदद करेगी। Because life is all about setting priorities and taking right decisions. हमारा जीवन ऐसे चलता है कि हमारी प्रायोरिटीज़ क्या है और हम कितने सही डिसीजन लेते हैं। आपको अपने गोल सेट करने चाहिए, इन्वेस्टमेंट करने चाहिए और अपने रिलेशंस को अच्छा बनाना चाहिए। Specially you have to invest your time wisely. Number six, you make things bigger by over thinking. आज ओवर थिंकिंग बहुत बड़ा मुद्दा बन गया है। हर व्यक्ति ओवर थिंकिंग से परेशान है। ओवर थिंकिंग निगेटिविटी का दूसरा नाम है। सोच जब तार्किक होती है, एनालिटिकल होती है, तब तक कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, लेकिन ओवर थिंकिंग इसके ठीक विपरीत होती है। यदि आप ओवर थिंक करते हैं तो आपके मन में ब्लॉकेज क्रिएट होता है और आपके अंदर का मोटिवेशन समाप्त हो जाता है। Ultimately you quit your goals. इसलिए समस्याओं को आराम से लेना शुरू कीजिए and try to solve them with cool mindset and better planning. Number seven, it doesn't matter what people say and feel about you. सबसे बड़ा लाइफ लेसन ये सीखना है कि how to overcome the fear of being judged. इस भय से मुक्ति पाना कि लोग आपको क्या कहेंगे। जब आप ये सोचना शुरू कर देते हैं कि लोग आपको कैसे देखते हैं तो आप डिमोरलाइज हो जाते हैं और खुद से हेट करना शुरू कर देते हैं। You feel bad inside. आपको खुद को मेंटली प्रिपेयर करना होगा कि लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं, क्या कहते हैं। That is none of your business. आप जो कर रहे हैं करते रहिए। जिस दिन आपको अपना गोल प्राप्त हो जाएगा, लोगों की सोच आपके प्रति ऑटोमेटिकली बदल जाएगी।
Number eight, happiness is a choice. खुश रहना आपकी अपनी चॉइस है। केवल आप ही वो व्यक्ति हैं जो खुद को खुश रख सकते हैं। 90% खुशी का सोर्स आपके अंदर होता है। अगर आप ये अपेक्षा करते हैं कि कोई दूसरा व्यक्ति आपके जीवन में आएगा और आपको खुश रखेगा, तो आप कभी भी खुश नहीं रह पाएंगे। ऑन द अदर हैंड, अगर आप खुशी के लिए दूसरों पर डिपेंड नहीं रहते हैं, अपनी कंपनी को एंजॉय करेंगे, तो खुशी खुद ब खुद आपके पास आएगी। तो आज ही से अपने साथ समय बिताइए, खुशी आपके पीछे पागलों की तरह से पड़ जाएगी। Number nine, our mind is our best friend and worst enemy. हमारा जो दिमाग है ये हमारा सबसे अच्छा दोस्त होता है और सबसे ख़राब दुश्मन होता है। अंतिम लाइफ लेसन ये है कि आपके जीवन में होने वाली हर घटना के जिम्मेदार आप खुद हैं। आपका माइंडसेट आपको विनर या लूजर बनाता है। यदि आपका दिमाग आपको मोटिवेट करता है कुछ बड़ा सोचने के लिए, कुछ बड़ा करने के लिए, हर चुनौती का सामना करने के लिए, तो आपका दिमाग आपका सबसे बड़ा मित्र है और आपको विनर बनने में देर नहीं है। लेकिन यदि आपका माइंड आपको डिस्करेज करता है कि लोग आपके बारे में निगेटिव बोलते हैं, तो आपका दिमाग आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। अगर जीतना चाहते हो तो अपने माइंड सेट को चेंज करिए, अपने दिमाग को पॉजिटिव विचारों की अच्छी खुराक दीजिए, आपका जीवन बदल जाएगा। तो ये रही कुछ ऐसी बातें जिसको लोग अपने जीवन में बहुत देर से सीखते हैं और बाद में पश्चाताप करते हैं कि काश ये चीज़ें हमने पहले जान ली होती। वीडियो अगर पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, इसे लाइक करिए, शेयर करिए एंड I promise इससे भी बेहतरीन वीडियोज मैं आपको देता रहूँगा।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।